तो दोस्तों आज हम बनाएंगे amale ki khatti meethi launji। Amale में विटामिन सी और आयरन होते हैं और ये गुड़ के साथ मिलकर और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाते हैं, क्योंकि गुड़ में भी आयरन होता है। और इसे आप बनाकर एक महीने तक फ्रीज में तीन से चार महीने तक बाहर रख सकते हैं। और ये पूड़ी पराठे के साथ बहुत ही कमाल की लगती है amale की ये launji। तो चलिए आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैंने गैस पे रखा है एक बर्तन। अब इसमें हम डालेंगे एक जग के करीब पानी। पानी को थोड़ा गुनगुना होने देंगे। गुनगुना होने के बाद इस पे हम रखेंगे एक छन्नी इस प्रकार के। छन्नी के ऊपर रखेंगे आंवले। तो सारे amale को मैंने छन्नी के ऊपर रख दिया है। वज़न में देखा जाए तो मैंने 400 ग्राम के करीब आंवले लिए हैं। अब इसे हम एक बर्तन से ढक देंगे। ढक करके इसे हम 20 से 25 मिनट तक पका लेंगे। 20 से 25 मिनट हो चुके हैं, इसे हम चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आंवले जो है काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। आंवले पकने की वजह से एकदम फूल की तरह खिल चुके हैं, देख सकते हैं। और ये बहुत ही आसान तरीका है amale को पकाने का। तो चलिए फटाफट से सारे amale को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं सारे amale को हमने बाहर निकाल लिए हैं। तब बीज अलग करने में बहुत ही आसानी होगी। तो बहुत ही कमाल का आसान तरीका मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है, देख सकते हैं। इस तरीके से amale को पकाने से इसका 50% कड़वापन जो है बाहर निकल जाता है और बीज को अलग करने में बहुत ही आसानी होती है। तो देख सकते हैं कितना झटपट से बीज अलग हो जा रहे हैं। तो बस ऐसे ही करके सारे amale के बीज को मैंने हटा दिए हैं, देख सकते हैं। अब चलते हैं गैस की ओर। गैस पे मैंने रखा है एक कढ़ाई। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जितना तेल, एक पिंच हींग डालेंगे, एक छोटी चम्मच कलौंजी डालेंगे, आधा छोटी चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। इन्हें चटकने के बाद अब इसमें हम डालेंगे आंवले। सारे आंवले डालने के बाद अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, एक चुटकी हल्दी पाउडर डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, एक छोटी चम्मच डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब सभी को हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। जो भी मसाले हमने डाले हैं उससे काफ़ी अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। नमक डालने से खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। दो मिनट भूनने के बाद अब हम amale को थोड़ा मैश कर लेंगे। हल्के हल्के हाथों से हम amale को मैश कर देंगे। तो सारे amale को हमें मैश नहीं करने हैं, कुछ amale को हम मैश करेंगे ताकि launji में एक गाढ़ापन आ जाए। तो देख सकते हैं आधा amale को हमने मैश कर दिया है। तो टोटल हमने तीन से चार मिनट amale को भूना है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे गुड़। तो वज़न में आंवला मैंने लिया था 400 ग्राम के करीब। तो साढ़े चार सौ ग्राम के करीब चीनी और गुड़ दोनों को हम मिलाकर डालेंगे। इससे क्या है कि amale की वजह से थोड़ा खट्टा नमक भी मैंने डाला है और गुड़ और चीनी डाला है, तो खट्टा मीठा बहुत ही कमाल का फ्लेवर आएगा। अब गैस की फ्लेम को हम मीडियम हाई करेंगे और हल्के हल्के हाथों से इसे हम तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। यूँ बोलिए कि amale में गुड़ और चीनी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो धीरे धीरे आप देखिएगा कलर इनका बिल्कुल चेंज होते जाएगा। तो इसे हमें हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, मीडियम हाई पे पकाना है। हाई फ्लेम पे पकाने से इसमें एक कड़वापन आ जाएगा। तो बस धीरे धीरे इसे हमें मिक्स करते जाना है। तो इसमें अब हम डालेंगे एक बड़े चम्मच जितना किशमिश। किशमिश डालने से बिल्कुल शादियों में जो चटनी बनती है उसका टेस्ट आएगा। अब सारे मिश्रण को हम दो मिनट तक ढककर पकाएंगे। दो मिनट बाद देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। देखने से ही बहुत कमाल की लग रही है दोस्तों। आंवला हमारे आँखें और बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो आंवला ठंड के समय में पाए जाते हैं तो इसे हमें किसी न किसी रूप में खाते रहना चाहिए। तो अगर ऐसे आप बनाते हैं तो बच्चे भी इसे रोटी पूड़ी के साथ बहुत ही मन से खाएंगे, उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी आंवले की ये लौंजी। यकीन ना हो तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा ये आंवले की लौंजी। तो ये आंवले की लौंजी तैयार हो चुकी है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। इसे हम बाहर ही रख कर ठंडा करेंगे। 25 से 30 मिनट हो चुका है, आंवले काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुके हैं। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक छोटा सा डब्बा। अब ठंडा होने के बाद सारे आंवले को हम इसमें निकाल लेंगे। तो यहाँ मैं प्लास्टिक का जार इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये आंवले की जो लौंजी है दो से तीन दिन में ही ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप ज़्यादा बनाते हैं तो आप इसे शीशे का जार में रखें, उससे क्या है कि ख़राब नहीं होती है। तो ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, तो इसीलिए मैंने इसे प्लास्टिक वाला जार में निकाला है। तो सारे आंवले को हमने निकाल लिए हैं। तो बहुत ही आसान तरीका मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है आंवले की लौंजी बनाने का, और बहुत ही कमाल का इसका टेस्ट है, बहुत ही स्वादिष्ट बना हुआ है आंवले की ये लौंजी। यकीन ना हो तो इसे आप एक बार ज़रूर बनाएं। बड़े तो बड़े बच्चे भी इसे मांग मांग कर खाएंगे रोटी और पूड़ी के साथ। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही नए नए तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे बने रहिएगा। तो फिर से मिलते हैं अगले नए।